Hello दोस्तों नमस्कार, आपको अपने Technical Braj चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों अगर आप ईयरबड लेना चाह रहे हैं, ओके, अच्छा सा गेमिंग ईयरबड, तो आज मैं आपको Ptron और Mivi का दोनों को कंपेयर करके मैं आपको बताने वाला हूँ। ये देख सकते हैं हमारे पास Ptron का Playbuds 1 pro है और यहाँ पे Mivi का Duopods K6, okay, और दोनों में क्या फीचर्स देखने को मिलती है और दोनों का रेट सेम है, ओके, हल्का फुल्का डिफरेंट है, तो ये सब पूरी जानकारी देने वाला हूँ, तो बने रहे हमारे चैनल पर। देख सकते हैं दोनों का बॉक्स आपको कुछ इस प्रकार के देखने को मिलेगी। सबसे पहले मैं बॉक्स की आप देख सकते हैं कैसी इसकी यहाँ पे बनावट है। तो चलिए अब इसकी फीचर्स की बात कर लूँ तो यहाँ पे इसकी मॉडल नंबर की बात करूँ तो ये आ जाता है प्लेबड 1 प्रो, ओके, इसकी मॉडल है और इसकी लुकिंग देख सकते हैं कैसी है। और ये है आपका Duopods K6, okay, तो देख सकते हैं दोनों का। पहले डुओपोड का मैं आपको दिखा दूं, यहाँ पे लुक इसका देखिए डुओपोड्स का कैसी यहाँ पे लुक है और गजब से यहाँ पे देख सकते हैं इसका ईयरबड भी क्वालिटी भी गजब की आपको देखने को मिलेगी। यहाँ से मैं खोलता हूँ, ये देखिए, ये देखिए, और इसका ईयरबड आप देख सकते हैं कितनी ज़बरदस्त है। तो चलिए इसके फीचर्स की बात करता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये जो आप कलर की बात करूँ तो यहाँ पे आपको तीन कलर देखने को मिलेगी। इसमें आपको ब्लू, ब्लैक और ग्रीन और वाइट। तो देख सकते हैं अभी हमारे पास ये ब्लू कलर की है और इसमें कलर की बात करूँ तो ये आपको सिंगल कलर ही देखने को मिलेगी, ओनली ये ब्लैक में। और जब ये डिस्चार्ज होता है तो ये रेड कलर का जलता है और अभी डिस्चार्ज नहीं इसीलिए ब्लू कलर का जल रहा है, ओके। अब बात कर लेते हैं दोनों में ब्लूटूथ वर्जन की। तो यहाँ पे दोनों में आपको 5.3 ओके ब्लूटूथ कनेक्टिविटी के साथ मिलती है वर्जन, यानी कि दोनों ही बड़ी फास्ट से आपका कनेक्ट होगा। और बात करूँ इन दोनों में कि वाटरप्रूफ है कि नहीं, तो दोनों में आपको I P x five यानी कि इसमें आपको I P x five का वाटर रेसिस्टेंट मिलता है, वाटरप्रूफ, और इसमें आपको मिलता है स्विफ्ट I P x का 4 स्विफ्ट प्रूफ मिलता है, यानी कि हल्का फुल्का इसमें छींटा पड़ेगा बारिश का तो ये बच सकता है, लेकिन आप चाहेंगे कि पानी में डुबो को निकाल दे तो भैया ये ख़राब हो सकता है, ओके, कंपनी ये मेंशन नहीं करती है। अगर बात करूँ दोनों के बेस की तो यहाँ पे आपको पेंची बेस देखने को मिलेगी, क्योंकि भैया ये गेमिंग ईयरबड है तो इसमें आपको पेंची बेस देखने को मिलेगी। और यहीं इसमें आप देखेंगे तो इसमें आपको डीप बास देखने को मिलेगी, यानी कि यहाँ पे आपको सुपर सॉलिड बेस अगर देखना चाहते हैं, लेना चाहते हैं तो आप Mivi की तरफ जा सकते हैं। अगर और बात करूँ दोनों में अगर ड्राइवर की, तो यहाँ दोनों पे आपको सेम आपको 13 एम एम का ड्राइवर देखने को मिलती है। और बात करूँ इंडिकेटर की, तो इसमें आपको इंडिकेटर नहीं मिलेगी, एक भी नहीं मिलेगी ये Ptron वाले में। और इसमें बात करूँ तो यहाँ पे आपको 4 इंडिकेटर देखने को मिलेगी, 1 2 3 4, जिससे कि अगर आपका बैटरी डाउन है या चार्ज है या ऐसे लगाएंगे तो ये जलेगा, देख सकते हैं यहाँ पे।
देखिए जला ना, तो इससे पता कर सकते हैं कि आपका कितना परसेंट चार्ज है। जब इसका डाउन होगा तो ये जो है ना ब्लिंक करने लगता है भुकुर भुकुर, तो समझिए कि आपका ये डाउन हो गया। अगर बात करूँ दोनों में तो आपको टच की बात करूँ तो दोनों में आपको टच देखने को मिलेगी ये। ओके, टच से आप कंट्रोल कर सकते हैं। अगर कंट्रोलर की बात करूँ तो यहाँ पे, जिसे कि आप कॉल उठा सकते हैं, रिसीव कर सकते हैं, काट सकते हैं और वॉल्यूम को अप और डाउन कर सकते हैं। दोनों में ये फीचर्स देखने को मिलती है। ओके, अगर दोनों की बात करूँ ब्लूटूथ रेंज की, तो दोनों आपको 10 मीटर तक रेंज देता है कि 10 मीटर के दायरे में आप इसको कनेक्ट करके यूज कर सकते हैं। और चार्जिंग केस की बात करूँ तो यहाँ पे आपको टाइप सी दोनों में देख, देखने को मिलती है चार्जिंग। और दोनों अगर पावर सप्लाई की बात करूँ तो दोनों में आपको 5 वोल्ट की चार्जिंग लेती है एक एम्पियर तक। ओके, 5 से 1 एम्पियर तक दोनों में आपको चार्जिंग सपोर्टेड है। अगर बात करूँ ये दोनों की बैटरी बैकअप की कैपेसिटी की, तो यहाँ पे आपको Ptron में 400 एम ए एच की बैटरी देखने को मिलती है। और यही बात करें इसमें तो इसमें आपको 380 मीबी वाले में 380 ए ए एच की बैटरी देखने को मिलती है। और ये फास्ट हो जाता है क्योंकि यहाँ पे 10 मिनट में कंपनी दावा करती है कि अगर आपका बैटरी पूरी तरह से डाउन हो गया है मीवी में, तो आप 10 मिनट चार्ज करके 500 मिनट तक आप इसको यूज कर सकते हैं। यानी कि 10 मिनट चार्ज करेंगे तो आपका 8 घंटे तक ये चलने वाली है। और यहीं अगर बात करूं तो यहाँ पे आपको अगर चार्ज करेंगे तो यहाँ पे आपको डेढ़ घंटे का समय लेगा और इसको चार्ज करेंगे तो ये आपको एक घंटे तक का समय लेता है। और बात किया जाए इन दोनों का, अगर फुल चार्ज हो जाने के बाद कितने घंटे चलेगी, तो दोनों कंपनी दावा करती है कि 50 घंटे तक आपका ईयरबड और केस के साथ आप 50 घंटे तक इसे यूज कर सकते हैं। और लो लेटेंसी की बात करूं, यानी कि यहाँ पे दोनों में लो लेटेंसी यहाँ पे देख सकते हैं पैंतीस एम एस का दिया गया है गेमिंग मोड में इसमें, और मीवी में आपको 50 एम एस का गेमिंग मोड आपको देखने को मिलेगी। तो लो लेटेंसी में ये आगे निकल जाती है। अगर बात करूँ इन दोनों की प्राइस की, तो यहाँ पे आपको ये ग्यारह सौ निन्यानवे रुपये से लेकर चौदह सौ निन्यानवे रुपये तक अमेजोन पे आपको अवेलेबल है। और इसकी बात करूँ तो ये फ्लिपकार्ट पे नौ सौ निन्यानवे रुपये से लेकर तेरह सौ निन्यानवे रुपये तक इसकी प्राइस है। तो मैं इसे नौ सौ निन्यानवे रुपये में परचेस किया था। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छा लगा। अगर इससे जुड़ी और कोई जानकारी चाहिए तो नीचे कमेंट कर सकते हैं। दोनों का यही रिजल्ट निकलता है कि भैया अगर डीप बेस चाहते हैं तो इसे की तरफ जा सकते हैं, अगर आप पेंची बेस जा चाहते हैं तो इसके तरफ जा सकते हैं। अगर हेवी क्वालिटी चाहिए तो ये देख सकते हैं आप मीवी के तरफ, क्योंकि भैया ये देख सकते हैं ये जो है ना ये गिरने नहीं देता है। और इसमें आपको चार माइक देखने को मिलेगी। और एक इसमें कॉइन्स की अगर बात करूं तो इसमें आपको इंडिकेटर नहीं देखने को मिलेगी, ये जो ईयरबड है इसके ऊपर, और इसमें आपको इंडिकेटर देखने को मिलेगी जिससे कि आपका लाइट जलेगा बंद हो। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छा लगा। अगर अच्छा लगा तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।